अश्लील फिल्मों के धंधे के मामले में आज पुलिस ने दो और लोगों को गिरफ्तार किया। इन दो में से एक एक्ट्रेस थी जो खुद अश्लील फिल्मों में काम भी करती थी और इसके ऊपर आरोप है कि यंग स्ट्रगलिंग एक्टर्स को जबरन अश्लील फिल्मों में न्यूड सीन करने के लिए मजबूर करती थी। इसके अलावा इसके एक और साथी को आज गिरफ्तार किया गया है। मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में पोर्नोग्राफी को लेकर ऑलरेडी क्राइम ब्रांच जो है वो इन्वेस्टिगेट कर रही है और अब कहा जा रहा है कि पोर्नोग्राफी के ये जो तार है ये सिर्फ मुंबई में ही नहीं बल्कि अलग-अलग शहरों में भी फैले हुए हैं। ऐसे में कोलकाता से आज दो लोगों को arest किया गया है। इसमें से एक एक्ट्रेस है जो खुद अश्लील फिल्मों में Nancy Bhabhi का किरदार निभाती नजर आती है। इस एक्ट्रेस का नाम है नंदिता दत्ता। नंदिता के साथ में पुलिस ने इसका साथी मोनाक घोष को भी arest किया है। 26 जुलाई को दो यंग एक्ट्रेसेस ने मोनाक और नंदिता के खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट की थी कि इन्होंने उनसे जबरन न्यूड फिल्मों में काम करवाया। एक मॉडल ने आरोप लगाया कि किस तरह से इन्होंने मिलकर बैलीगंज के एक स्टूडियो में इसका न्यूड video लिया, जबकि कहा गया था कि तुम एक बड़ी वेब सीरीज का हिस्सा बन रही हो। इसके अलावा दूसरी मॉडल से न्यू टाउन के एक होटल के रूम में अश्लील video शूट करवाया गया। अब पुलिस अधिकारियों ने कहा है कि इनके arest होने के बाद ये जानने की कोशिश की जाएगी कि कहां पर ये अश्लील और पॉर्न वीडियोस शूट करते थे और सबसे बड़ी बात, इन वीडियोस को शूट करके कहां बेचते थे। क्या ये लोग भी मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में चल रहे पॉर्न रैकेट को ही ये वीडियोस बेचते थे? पुलिस को इस तरह का शक है कि क्या ये लोग भी ये पॉर्न और अश्लील video बनाकर मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में चल रहे पोर्नोग्राफी के रैकेट में तो नहीं बेचते थे। तो इस तरह से अब पुलिस ने इस मामले की जांच शुरू कर दी है।